हाँ जी, हेलो एवरीवन, कैसे हो दोस्तों? I am CA Anshul Jain, your faculty for CA Foundation Accounts and CA Foundation Law. ये क्लास हम आज स्टार्ट कर रहे हैं हमारे CA Foundation बिजनेस लॉ का। This is the first class. और सर बहुत साल लॉ पढ़ाने के बाद, इतने ट्रिमेंडस रिजल्ट्स आने के बाद, I wanted to give gift to my students और मैं लेके आया sir hand written notes. Yes sir, बिल्कुल सही सुना आपने, CA Foundation बिजनेस लॉ के पूरे के पूरे हैंड रिटन नोट्स ये आप देख रहे हैं। ये तो सिर्फ एक ग्लिम्स है। अरे सर एक्साइटमेंट मत बढ़ाओ, जल्दी जल्दी बता दो। तो ये है मेरा मोटिवेशन हैंड रिटन बुक का, आप जरूर पढ़िएगा। चलिए सर मैं आपको दिखाता हूं, ये रहे आपके हैंड रिटन नोट्स। ये नोट्स मैंने खुद अपने स्टूडेंट्स के लिए प्रिपेयर करे हैं और ये नोट्स बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है, इसमें एक भी कॉन्सेप्ट सेक्शन सबसेक्शन नहीं छूटा है। तो क्लास में हम लोग जब पढ़ाई करेंगे, हम लोग इन्हीं नोट्स को यूज करेंगे पढ़ने के लिए और लॉ को समझ के याद करने के लिए। मेरी लॉ पढ़ाने की जो मेथडोलॉजी है सर वो बहुत सिंपल और सॉर्टेड सी है। मैं बहुत ज़्यादा फोकस करता हूँ कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के ऊपर। मेरा एक सिंपल सा वे है सर, आप और मैं नहीं किसी और ने लॉ बनाया है, तो जिस पर्सन ने लॉ बनाया है उसको बोलते हैं लॉ मेकर। उस लॉ मेकर के लॉजिक को पकड़ लो कि उसने ये पर्टिकुलर प्रोविजन क्या लॉजिक पर फ्रेम करा। जिस दिन हमने वो लॉजिक पकड़ लिया उस दिन हम सेक्शन कभी नहीं भूलेंगे। तो हम लोग जो लॉ पढ़ेंगे वो हर कॉन्सेप्ट में लॉ मेकर के लॉजिक को पकड़ने की कोशिश करेंगे कि लॉ मेकर ने ये प्रोविजन बनाते टाइम क्या थॉट दिया और ये प्रोविजन लेके आए हैं। ये जो नोट्स हैं ये आप सभी को क्लासेस के एनरोलमेंट के साथ मिल जाएंगे। क्लासेस सर कैसे अटेंड कर सकते हैं? क्लासेस अटेंड कर सकते हो फेस टू फेस, आप क्लासेस अटेंड कर सकते हो लाइव स्ट्रीमिंग मोड पर, या फिर आपकी ये वाली जो क्लासेस रिकॉर्ड हो जाती है ये आप गूगल ड्राइव और पेन ड्राइव में आराम से आपकी कन्वीनियंस के पर देख सकते हो। तो ठीक है सर, चालू करते हैं हम लोग। आज से हमारी फर्स्ट क्लास से ही हम लोग पढ़ना चालू करेंगे। ये रहा आपका छोटा सा सिलेबस। फाउंडेशन में आ गए सर, ट्वेल्थ छूट गया, स्कूल छूट गया, अब धीरे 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 हम प्रोफेशनल वर्ल्ड में आ गए हैं। हमारे ऊपर सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी, पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशंस और खुद की खुद की सर आगे बढ़ने की बहुत बहुत इच्छाएं जो है वो साथ में लेके हमको हमारा फाउंडेशन एक शॉट में विद ट्रिमेंडस मार्क्स क्लियर करना है। तो ये रहा आपका सिलेबस। सबसे पहले है Indian Contract Act, जिसमें कुछ ज्यादा नहीं सर, बस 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 सर सिर्फ और सिर्फ छह यूनिट्स हैं। फिर पढ़ेंगे सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट, उसमें ज्यादा कुछ नहीं, चार यूनिट है।
फिर पढ़ेंगे पार्टनरशिप और फिर पढ़ेंगे लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप और फिर पढ़ेंगे कंपनीज एक्ट। बस इतना छोटा सा सिलेबस है हमारा CA Foundation बिजनेस लॉ का। चलिए सर स्टार्ट करते हैं हम लोग आज से। सबसे पहला Indian Contract Act, जिसमें छह यूनिट्स है, उसके फर्स्ट यूनिट की शुरुआत करते हैं। Indian Contract Act unit 1, nature of contracts. ये पूरा का पूरा यूनिट बेस्ड है कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर। मैं इन जनरल सेंस आप लोगों से पूछना चाहता हूं, आप क्या समझते हैं कॉन्ट्रैक्ट से? आप बोलोगे कॉन्ट्रैक्ट मतलब सर एग्रीमेंट। हम जब भी कोई प्रॉपर्टी रेंट पे लेते हैं तो हम एग्रीमेंट करते हैं, जब हम घर खरीदते हैं तो हम एग्रीमेंट करते हैं। ऐसे एग्रीमेंट्स को कॉन्ट्रैक्ट्स बोलते हैं। ऐसा आप इन जनरल सेंस समझते हो, पर ऐसा लॉ नहीं बोलता है। कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन किसी डेफिनेशन पर बेस्ड है, वो डेफिनेशन किसी और पर बेस्ड है और वो किसी और पर बेस्ड है। तो हमको धीरे धीरे इस फ्लो को समझना पड़ेगा, फिर जाके हम कॉन्ट्रैक्ट को समझ पाएंगे। तो कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन बोलती है sir, contract is an agreement enforceable by law. Contract एक एग्रीमेंट है जो कि लॉ से इन्फोर्सेबिलिटी मिली है। तो सर फिर पहले तो हमको ये समझना पड़ेगा कि एग्रीमेंट क्या होता है। बिल्कुल सही पकड़ा है आपने। तो आइए सर आगे बढ़ते हैं और समझते हैं what is agreement. Agreement क्या होता है? एग्रीमेंट बोलता है सर एवरी प्रॉमिस और सेट ऑफ प्रॉमिस। ओहो, तो सर पहले किसको समझना पड़ेगा? प्रॉमिस को। प्रॉमिस समझेंगे तो एग्रीमेंट और एग्रीमेंट से समझेंगे कॉन्ट्रैक्ट को। तो सर प्रॉमिस क्या होता है? प्रॉमिस का मतलब होता है जब हम किसी को ऑफर या प्रपोजल देते हैं और वो हमारा ऑफर या प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेते हैं तो उसको प्रॉमिस माना जाता है। हमारे जेठालाल जी ने बबीता जी को ऑफर दिया है कि क्या आप मेरे साथ एक फॉरेन ट्रिप घूम के आओगे, और बबीता जी अगर इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो ये ऑफर एक्सेप्ट होने के बाद प्रॉमिस बन जाता है। मतलब सर जब प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाता है यानी ऑफर एक्सेप्ट हो जाता है वो प्रॉमिस बनता है। स्टेफी और श्याम हमारी क्लास के दो स्टूडेंट्स। श्याम ने स्टेफी को प्रपोज किया वैलेंटाइंस डे पर, will you spend your balance life with me. Shyam ने स्टेफी को प्रपोज किया। यहां पर जब अगर स्टेफी ये प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है तो वो प्रॉमिस बन जाता है। हमारी क्लास में एक बच्ची आती है नैन्सी, वो एक येलो कलर की मर्सिडीज लेके आती है, वो भी कन्वर्टेबल ओपन।
मुझे गाड़ी बड़ी पसंद आई। मैंने एक दिन नैन्सी को बोला, नैन्सी यार ये गाड़ी मुझे बेच दो। मैंने नैन्सी को ऑफर दिया है, I want to purchase your car for 20 lakhs. अगर नैन्सी ये ऑफर एक्सेप्ट कर लेती है तो हमारा जो ऑफर है वो टर्न होकर प्रॉमिस बन चुका है। तो सर प्रॉमिस की डेफिनेशन होती है when the person to whom the proposal is made, जिस इंसान को आपने प्रपोजल दिया है वो अपनी एसेंट दे दे। एसेंट का मतलब होता है सर अप्रूवल। अगर वो अपनी अप्रूवल दे देता है तो माना जाएगा कि आपका प्रपोजल एक्सेप्ट हो गया है। When the person to whom the proposal is made signifies his assent thereto, वो अगर अपनी एसेंट अपना अप्रूवल दे देता है प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाता है। और सर जैसे ही प्रपोजल एक्सेप्ट होता है वो एक प्रॉमिस बनता है। I hope आपको प्रपोजल की डेफिनेशन और प्रॉमिस की डेफिनेशन क्लियर हुई। प्रॉमिस का मतलब होता है when the person to whom the proposal is made, जिस इंसान को आपने प्रपोजल दिया है उसने प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है तो वो प्रॉमिस बन जाता है। When the proposal is accepted it becomes a promise. तो ठीक है सर, डन सर, प्रॉमिस की डेफिनेशन एकदम क्लियर हो गई। नेक्स्ट बढ़ते हैं सर ऊपर एग्रीमेंट की डेफिनेशन के ऊपर, क्योंकि एग्रीमेंट ने रेफरेंस प्रॉमिस को दिया था, तो जब अब अपन प्रॉमिस समझ चुके हैं तो अब हम ऊपर जाके एग्रीमेंट समझेंगे। एग्रीमेंट क्या होता है? एग्रीमेंट की डेफिनेशन टू ई में दे रखी है, एवरी प्रॉमिस और set of promise forming consideration for each other. मैंने आपको प्रॉमिस किया है, आपने मुझे प्रॉमिस किया है, दोनों में कुछ ना कुछ कंसिडरेशन होना चाहिए। कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है? कंसिडरेशन का मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न। अगर मैं आपसे गाड़ी खरीदूंगा तो मैं आपको 20 लैक्स दूंगा, क्या बोलती है जनता? बिल्कुल सर दोगे। तो मैं आपसे जब कंसिडरेशन, सॉरी, मैं आपसे जब गाड़ी खरीदूंगा तो मैं आपको क्या दूंगा? मैं आपको 20 लैक्स दूंगा और आपको मुझे क्या देना पड़ेगा? कार देना पड़ेगा। तो एक बंदे के लिए 20 लैक्स और एक बंदे के लिए कार कंसिडरेशन है। कंसिडरेशन मतलब समथिंग इन रिटर्न। आप अगर रिटर्न में कुछ कर रहे हो तो माना जाएगा एग्रीमेंट में कंसिडरेशन है, और जब जब प्रॉमिस के साथ कंसिडरेशन मिलेगा वो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा एग्रीमेंट।
तो सबसे पहले हमने किसी को प्रपोजल दिया, जैसे मैंने आपको प्रपोजल दिया कि I want to buy your car for 20 lakhs. ये जो मैं 20 लाख रुपए में आपसे गाड़ी खरीदना चाहता हूं, मैंने आपको ऑफर दिया है, मैंने आपको प्रपोजल दिया है। जैसे ही आपने इस ऑफर या प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया, ये क्या बन गया? प्रॉमिस। अब इस प्रॉमिस में चेक करना है क्या कुछ कंसिडरेशन है। बिल्कुल है सर, आपने मुझे 20 लाख देने हैं और आपको मुझे गाड़ी देना है, तो ये जो 20 लाख देना और गाड़ी देना कंसिडरेशन है, यानी हमारे प्रॉमिस के साथ जब कंसिडरेशन बनता है तो क्या हो जाता है? एग्रीमेंट हो जाता है। और सर सेकंड एग्जाम्पल, जब जेठालाल ने बबीता जी को ऑफर किया था क्या आप मेरे साथ एक फॉरेन ट्रिप घूम के आएंगे, क्या यहां पर कोई कंसिडरेशन है क्या? सर एक बार और समझाओ ना। लो बिल्कुल सुनो, जेठालाल ने बबीता को, बबीता जी को ऑफर किया है, बबीता जी के साथ जी लगाना पाप पड़ता है, वो भी गहरा। तो सर वो जेठालाल ने ऑफर दिया है किसको? बबीता जी को ऑफर दिया है। क्या ऑफर दिया है? क्या आप मेरे साथ फॉरेन ट्रिप घूम के आओगे? ये जेठालाल का प्रपोजल था, बबीता जी ने प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया। क्या ये प्रॉमिस बन गया? यस सर, डेफिनेटली ये प्रॉमिस बन गया। क्या इस प्रॉमिस में कोई कंसिडरेशन है? क्या इस प्रॉमिस में कोई कंसिडरेशन है? नहीं सर, इस प्रॉमिस में कोई कंसिडरेशन नहीं है, यहां पर समथिंग इन रिटर्न नहीं है, यहां पर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है। जब ऑब्लिगेशन नहीं है, कंसिडरेशन नहीं है, तो ये सिर्फ प्रॉमिस बन जाएगा, ये एग्रीमेंट भी नहीं बनेगा। मतलब प्रॉमिस को एग्रीमेंट बनने के लिए कंसिडरेशन देना होता है। अगर प्रॉमिस के साथ कंसिडरेशन नहीं है तो एग्रीमेंट नहीं बनेगा। श्याम ने स्टेफी को प्रपोज किया था आ, कि मुझे अपनी बैलेंस लाइफ आपके साथ गुजारनी है, यहां पर ऑफर एक्सेप्ट हो गया था, प्रॉमिस बन गया था, पर क्योंकि प्रॉमिस में कोई कंसिडरेशन नहीं था तो किसी भी टाइप का एग्रीमेंट हुआ क्या? नहीं सर, किसी भी टाइप का एग्रीमेंट नहीं हुआ। क्लियर है जी? बढ़े आगे। चलिए सर, तो हमने एक बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट डिस्कस करा कि ऑफर जब एक्सेप्ट होता है तो प्रॉमिस बनता है और प्रॉमिस में जब कंसिडरेशन होता है तो एग्रीमेंट बनता है। तो पहले प्रॉमिस की डेफिनेशन रिकॉल कर लेते हैं जो दे रखी है सेक्शन 2 सब सेक्शन बी में। ये जो हम इनिशियल होता है इसको सेक्शन नंबर बोलते हैं और जो अंदर ब्रैकेट में लिखे होते हैं उसको सब सेक्शन बोलते हैं। इसमें आगे और डिस्कशन करेंगे ओवर the time जैसे जैसे आते जाएगा। तो when the person to whom the proposal is made signifies his assent thereto, जब उसने अपना अप्रूवल दे दिया माना जाएगा उसने एक प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया, और जैसे ही प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाता है वो एक प्रॉमिस बन जाता है। अब सर आते हैं एग्रीमेंट की डेफिनेशन के ऊपर जो सबसेक्शन ई सेक्शन 2 सबसेक्शन ई में दे रखी है। वो बोलती है एवरी प्रॉमिस, जो जो मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं या सेट ऑफ प्रॉमिस। कई बार सेट ऑफ प्रॉमिसेस भी होते हैं। मैंने बोला मैं आपसे 20 लाख में गाड़ी तो खरीदूंगा ही सही, साथ में आपको क्या करना पड़ेगा, मुझे इस गाड़ी की 3 साल की वारंटी एक्सटेंड करा के देना पड़ेगी मर्सिडीज से। तो मेरे एक प्रॉमिस के साथ कई बार सेट ऑफ प्रॉमिसेस भी होते हैं। तो एवरी प्रॉमिस और set of promise forming consideration for each other is known as agreement. हर वो प्रॉमिस और सेट ऑफ प्रॉमिस जिसमें कंसिडरेशन होगा वो एग्रीमेंट बनेगा, और जिसमें कंसिडरेशन नहीं होगा वो प्रॉमिस के लेवल पर ही रुक जाएगा। तो सर यहाँ पर हम एक चीज को थोड़ा सा नोटिंग करते हैं, आप लोग भी प्लीज मेरे साथ नोट करिएगा। चलिए सर, सबसे पहले क्या होता है सर? सबसे पहले होता है ऑफर। जब ये ऑफर एक्सेप्ट हो जाता है, ऑफर when accepted, जैसे ही आपने ऑफर दिया या फिर आपने प्रपोजल दिया है, जैसे ही आपने ऑफर या प्रपोजल दिया और ये एक्सेप्ट हो गया, ये क्या बन जाता है सर? ये प्रॉमिस बन जाता है। लॉ इसको नाम क्या देता है सर? लॉ इसको प्रॉमिस नाम देता है। जैसे ही कोई ऑफर एक्सेप्ट हो जाएगा वो प्रॉमिस बन जाएगा। Now sir, अब अगर किसी प्रॉमिस के साथ कंसिडरेशन भी होगा, मतलब उसमें मुझे आपको कुछ करके देना है, आपको मेरे लिए कुछ करके देना है, मतलब प्रॉमिस के साथ कंसिडरेशन होगा, तो वो क्या बन जाएगा? वो एग्रीमेंट बन जाएगा। अगर प्रॉमिस के साथ कंसिडरेशन होगा तो वो एग्रीमेंट बन जाएगा। हमारे बेस्ट फ्रेंड का बर्थडे था, उसने हमको ऑफर दिया कि मैं सोच रहा हूं 3 दिन के लिए गोवा ट्रिप मेरी कॉस्ट पे। हमने बोला एक तो गोवा ट्रिप वो भी दोस्तों के साथ, और वो भी तीसरी चीज सर पूरी हो रही है, वरना गोवा की ट्रिप दोस्तों के साथ सिर्फ ऑन पेपर बनती है, क्या वो पूरी होती है क्या सर? अरे सर कहाँ सर, गोवा की ट्रिप कहाँ पूरी होती है, वो तो बस बनती है सर। हमारे बेस्ट फ्रेंड ने हमको ऑफर किया गोवा की ट्रिप 3 दिन उसकी कॉस्ट पर। हमने ऑफर एक्सेप्ट कर लिया। जैसे ही हमने ऑफर एक्सेप्ट करा, क्या वो प्रॉमिस बन गया? यस सर, डेफिनेटली वो प्रॉमिस बन गया। हमको सुबह 6:30 बजे की फ्लाइट थी, हम एक्साइटमेंट एक्साइटमेंट में लेट हो गए सोने में सर, रात में 3 बजे सोए, सुबह की फ्लाइट मिस हो गई।
क्या वो हम पर कोर्ट में केस लगा सकता है कि सर इसने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ा है या इसने मेरे साथ एग्रीमेंट को तोड़ा है? हम बोलेंगे सर एग्रीमेंट तो हुआ ही नहीं था, सिर्फ ऑफर एक्सेप्ट हुआ था और when the offer gets accepted it becomes promise. बस प्रॉमिस में कंसिडरेशन होगा तो एग्रीमेंट बनेगा। यहां पर गोवा जाना क्या कोई कंसिडरेशन है? क्या कोई लॉ उसको कोई वैल्यू रिगार्ड करेगा? नहीं सर, बिल्कुल नहीं। तो सर क्योंकि ऑफर एक्सेप्ट हुआ था, प्रॉमिस बना था, पर प्रॉमिस में कंसिडरेशन नहीं है, इसलिए वो एग्रीमेंट नहीं कहलाया जाएगा। तो अब सर आप इन जनरल से जिन जिन चीजों को एग्रीमेंट समझते थे, जरूरी नहीं है कि वो सब एग्रीमेंट हो ही सही। तो एग्रीमेंट वो होगा जब किसी प्रॉमिस के साथ कंसिडरेशन होगा तो एग्रीमेंट होगा। तो I am concluding here, मैंने जो आपसे गाड़ी खरीदने वाली बात करी थी, क्या उसमें कंसिडरेशन था? यस सर, वो एग्रीमेंट होगा। जेठालाल और बबीता जी वाले में कोई कंसिडरेशन नहीं था, वो प्रॉमिस के लेवल पर रुक जाएगा, एग्रीमेंट नहीं है। श्याम और स्टेफी के केस में भी कोई कंसिडरेशन नहीं था, वो एग्रीमेंट नहीं है। फ्रेंड को गोवा ले जाने के केस में भी कोई कंसिडरेशन नहीं था, जिसको लॉ कुछ वैल्यू रिगार्ड करे, वो भी एग्रीमेंट नहीं है, वो भी प्रॉमिस के लेवल पर रुक जाएगा। ठीक है sir, okay sir, done sir. तो प्रॉमिस की डेफिनेशन एकदम सर क्लियर हमको याद भी हो गई सर, और एग्रीमेंट की डेफिनेशन भी हमको याद हो गई। My methodology is to make you law learn right in the class itself, और आपको लॉ पूरा का पूरा क्लास में याद हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कब आपको प्रोविजंस याद हो चुके हैं, क्योंकि हमारा एक्सप्लेनेशन इतना इन डेप्थ होगा, इतने इतने सारे एग्जाम्पल्स होंगे कि क्लास में ही याद होता जाएगा। तो सर प्रॉमिस की डेफिनेशन निपटा दी, एग्रीमेंट की भी निपटा दी, आ जाओ सर किस पर, कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन के ऊपर। What is a contract? Contract क्या होता है sir? Contract is an agreement enforceable by law. Contract एक एग्रीमेंट है जिसको लॉ ने इन्फोर्सिएबिलिटी दे रखी है। कॉन्ट्रैक्ट एक एग्रीमेंट है जिसको लॉ ने इन्फोर्सिएबिलिटी दे रखी है। तो सर प्रॉमिस से बनता है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट अगर है मतलब प्रॉमिस के साथ कंसिडरेशन था तो एग्रीमेंट बना, और अगर एग्रीमेंट के साथ इन्फोर्सिएबिलिटी होगी मतलब कोर्ट के दरवाजे खुले होंगे तो ही जाके वो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। छोटू नाम का बंदा एक बार गोवा गया। गोवा पे बीच पर उसने देखा कि लोग कुछ अलग-अलग टाइप के पाउडर्स कंज्यूम कर रहे हैं which are drugs.
इसने एक बंदे को ऑफर दिया, बोला सर मुझे ड्रग्स खरीदना है, उसने ऑफर एक्सेप्ट कर लिया, इसने पचास हजार बोले, उसने पचास हजार में एक्सेप्ट कर लिया। क्या इसने ऑफर दिया था? यस सर। क्या ऑफर एक्सेप्ट हो गया? यस सर। क्या वो प्रॉमिस बन गया? यस सर। क्या इसमें कंसिडरेशन है? हाँ सर बिल्कुल है। छोटू को अपने पचास हजार रुपये देने हैं और जो ड्रग डीलर है उसको इसको पचास हजार के ड्रग्स देने हैं। तो क्या ये एग्रीमेंट बन जाएगा? यस सर, क्योंकि एक प्रॉमिस में कंसिडरेशन है तो डेफिनेटली एग्रीमेंट तो बन जाएगा। तो ये वाला एग्जाम्पल जो है ये एग्रीमेंट की डेफिनेशन में फिट हो गया, एग्रीमेंट तो ये बन गया। क्या ये एग्रीमेंट को कॉन्ट्रैक्ट बोल सकते हो? कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन होती है agreement enforceable by law. Enforceable का मतलब है कोर्ट के दरवाजे खुले हैं, जज साहब इसको एंटरटेन करेंगे, इस डिसीजन को सुनेंगे और इसके ऊपर अपना डिसीजन देंगे। क्या सर कोर्ट में इस चीज की जगह है? मतलब सर हमने उसको पचास हजार रुपये दिए, उसने पचास हजार रुपये में एग्री भी करा, एग्रीमेंट भी बना, पर वो सर पचास हजार रुपये लेके निकल गया, सर वापस कभी हमको देने नहीं आया और हमारे पास उसका आईडी प्रूफ था, हमने कोर्ट में केस फाइल कर दिया। क्या कोर्ट इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर डील को डिस्कस करेगा? बिल्कुल नहीं सर, क्योंकि ये एक agreement not enforceable by law है, ये एक इलीगल चीज के लिए करा है। क्या ये इन्फोर्सेबल होगा? नहीं सर, ये इन्फोर्सेबल नहीं होगा, इसलिए ये एग्रीमेंट की डेफिनेशन तक रुक जाएगा, ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। सेकंड केस सर, मैंने आपसे गाड़ी लेने की वा-, वादा किया था, मैंने आपको ऑफर दिया बीस लाख में आपकी येलो मर्सिडीज दे दो, आपने एक्सेप्ट कर लिया। क्या ऑफर एक्सेप्ट हो गया? यस सर। क्या एग्रीमेंट हो गया? यस सर। क्या कंसिडरेशन है? हाँ सर, एग्रीमेंट हो गया। ओके सर, आपने मुझे मर्सिडीज दे दी पर मैंने आपको बीस लाख रुपए नहीं दिए, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, ऐसा ऑफकोर्स नहीं होगा, पर मैंने आपको बीस लाख रुपए नहीं दिए पर आपने आपकी मर्सिडीज मुझे दे दी। क्या आप मुझे कोर्ट में लेके जा सकते हो? यस सर, मैं आपको डेफिनेटली कोर्ट में लेके जा सकता हूँ या जा सकती हूँ, क्योंकि ये एग्रीमेंट इन्फोर्सेबल बाय लॉ है, कुछ इलीगल काम नहीं करा है, तो लॉ की इन्फोर्सेबिलिटी ऐसे एग्रीमेंट्स को जरूर जरूर मिलती है, इसलिए ये एग्रीमेंट क्या हो गया, ये एग्रीमेंट इन्फोर्सेबल बाय लॉ हो गया। बढ़े आगे सर, नेक्स्ट एग्जाम्पल, श्याम ने दस महीने के लिए एक फ्लैट रेंट पे लिया। शाम को क्लास में स्टेफी मिल गई, शाम को स्टेफी से प्यार हो गया, मोहब्बत इतनी गहरी थी कि शाम का पढ़ाई में मन लगना बंद हो गया। दस महीने का एग्रीमेंट था कि दस महीने हम इस प्रॉपर्टी को रखेंगे। शाम ने क्या करा, शाम चले गया और शाम के घर वाले आए और शाम की इस कंडीशन को देखा और शाम को वापस लेके अपने गांव चले गए। अब क्या हुआ, एग्रीमेंट टूट गया? यस सर, टूट गया। क्या जो लैंडलॉर्ड है वो कोर्ट में ले जा सकता है और बोल सकता है दस महीने का एग्रीमेंट था तो मुझे जो भी लॉस हुआ है वो सारा मैं लॉस आपसे कवर करूंगा? यस सर, वो डेफिनेटली कोर्ट में ले जा सकता है और लॉस रिकवर करने की बात कर सकता है, क्योंकि ये एग्रीमेंट इन्फोर्सेबल बाय लॉ था, ये लीगल चीज के लिए था। कोई दिक्कत है क्या?
तो कार वाला एग्जाम्पल क्या आप मुझे कोर्ट में ले जा सकते हो? यस सर, डेफिनेटली ले जा सकते हो। रेंट वाले एग्जाम्पल में क्या आप मुझे कोर्ट में ले जा सकते हो? यस, ले जा सकते हो। पर क्या वो ड्रग डीलर को छोटू कोर्ट में ले जा सकता है? नहीं सर, क्योंकि लॉ की इन्फोर्सिबिलिटी नहीं है, तो वो एक कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। तो सर यहाँ पर कंक्लूड करते हैं इन तीनों चीज़ों को, what is contract, what is agreement, what is promise. नीचे से चलते हैं सर, प्रॉमिस क्या होता है? <clears throat> When a person to whom the proposal is made signifies his assent thereto, जब किसी इंसान को आपने प्रपोजल दिया है, उसने अपना सिग्निफाइड, उसने अपनी एसेंट दे रखी है, आपका प्रपोजल एक्सेप्ट हो गया। जैसे ही प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाता है वो प्रॉमिस बन जाता है। फिर आते हैं सर एग्रीमेंट की डेफिनेशन के ऊपर। तो एग्रीमेंट की डेफिनेशन क्या बोलती है? एवरी प्रॉमिस और set of promise forming consideration for each other. हर वो प्रॉमिस या सेट ऑफ प्रॉमिस जो एक दूसरे के लिए कंसिडरेशन फॉर्म कर रहे हैं हम उसको एग्रीमेंट बोलते हैं। और कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है sir? An agreement enforceable by law is a contract. वो एग्रीमेंट जिसको लॉ की इन्फोर्सेबिलिटी मिली है उसको ही आप सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट बोलोगे। तो सर आज से आप जिन जिन जनरल चीज़ों को कॉन्ट्रैक्ट बोलते थे आपके मन के वो सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि सर इन चीज़ों को कॉन्ट्रैक्ट बोलना गलत है। तो sir section number 2 subsection H Indian Contract Act का बोलता है contract is an agreement enforceable by law. दूसरा सर, एक कॉन्ट्रैक्ट में एक तो एग्रीमेंट होना चाहिए और एक इन्फोर्सिबिलिटी होना चाहिए। फिर सर ठीक है सर, तो एक एग्रीमेंट होना चाहिए, एक इन्फोर्सिबिलिटी होना चाहिए। तो फिर हमने एग्रीमेंट पढ़ना चालू करा जो सबसेक्शन टू ई में दे रखा है, जो बोलता है एवरी प्रॉमिस और set of promise forming consideration for each other. उसके बाद हम गए प्रॉमिस की डेफिनेशन के ऊपर जो टू बी में दे रखा है, where a person to whom the proposal is made signifies assent thereto, the proposal is said to be accepted, when the proposal is accepted it becomes promise. ठीक है सर, डन सर। चलो सर, अब सर ये था कि जब जब प्रपोजल या ऑफर एक्सेप्ट होगा वो क्या बनेगा, वो प्रॉमिस बनेगा। जब प्रॉमिस में कंसिडरेशन होगा वो क्या बनेगा, एग्रीमेंट बनेगा। नाउ जब किसी एग्रीमेंट के साथ इन्फोर्सेबिलिटी होगी, जब किसी एग्रीमेंट के साथ इन्फोर्सेबिलिटी होगी लॉ की, मतलब लॉ उसको इन्फोर्स कर सकता है, मतलब कोर्ट के दरवाजे इस चीज के लिए खुले हैं। जब किसी एग्रीमेंट के साथ इन्फोर्सेबिलिटी होगी बच्चों वो बन जाएगा कॉन्ट्रैक्ट। वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा कॉन्ट्रैक्ट। क्लियर है सर? चलिए सर फटाफट से सब लोग अपने नोट्स में इसको <clears throat> space ढूंढ के, बहुत जगह स्पेस छोड़ रखी है सर आपके लिए, सब लोग इसको फटाफट से कॉपी कर लो, फिर अपन लोग आगे बढ़ते हैं।
चलिए सर क्विकली क्विकली सब लोग इसको कॉपी कर लीजिए। ये है यहाँ तक का कंक्लूजन। फिर हम लोग आगे पढ़ते हैं, हमको नेक्स्ट पढ़ना होगा लीगल इन्फोर्सिबिलिटी क्या होती है। चलिए सर मूविंग फर्दर, हमने डेफिनेशन कंप्लीट कर ली प्रॉमिस, एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट की एट लेंथ। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है सर, पहले सर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे चलने के पहले एक बारी कंक्लूड तो कर दो। तो फाइनल कंक्लूजन है ऊपर की तीन डेफिनेशंस का। सबसे पहला, an agreement is the result of proposal made by one party to other party. एक एग्रीमेंट आता कैसे है सर? जब एक पार्टी दूसरी पार्टी को प्रपोजल देती है तब, और अदर पार्टी उसका एक्सेप्टेंस दे देती है म्यूचुअल कंसिडरेशन के लिए, तब जाकर एक एग्रीमेंट आता है। इसलिए an agreement is equals to offer plus acceptance. एक एग्रीमेंट तभी बनेगा जब ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस होगा, rather sir offer plus acceptance plus consideration होगा। चलिए सर, तो एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन में हमने पढ़ा था an agreement enforceable by law. Agreement वाला जो पार्ट है वो पूरा कंप्लीट कर लिया। अब इन्फोर्सिबिलिटी समझ लेते हैं सर। इन्फोर्सिबिलिटी का मतलब होता है आपके और मेरे कॉन्ट्रैक्ट में इतनी पावर है कि वो एक लीगल ऑब्लिगेशन को राइज कर सके, एक लीगल ऑब्लिगेशन, एक लीगल लाइबिलिटी, एक लीगल फर्ज आपका और मेरा डेवलप हो सके। उस केसेस में बोला जाएगा कि an agreement is enforceable by law. तो an agreement to become a contract must give rise to legal obligation कि अगर सर आपने मेरे साथ फ्रॉड करा है तो कोर्ट के दरवाजे आपके लिए और मेरे लिए खुले हैं, और जज साहब को हमारे और आपके ऊपर किसी के ऊपर डिसीजन देके एक दूसरे के ऊपर लीगल ऑब्लिगेशंस क्रिएट कर सकते हैं, जिसका मतलब होता है ड्यूली इन्फोर्सिबिलिटी बाय लॉ, यानी लॉ की इन्फोर्सिबिलिटी मिल गई है। तो an contract is equal to agreement plus enforceability. एक कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनकर बाहर आता है सर? एक कॉन्ट्रैक्ट बनकर बाहर आता है जब उसमें एग्रीमेंट होता है और लॉ की इन्फोर्सिबिलिटी होती है। तो लॉ की इन्फोर्सिबिलिटी मतलब when it give rise to legal obligations, जिसको हम लोग टेक्निकल लॉ की भाषा में बोलते हैं sir enforceability by law, which is technically called as law enforceability और ड्यूली इन्फोर्सिबिलिटी बाय लॉ। तो सर एक बारी एग्जाम्पल्स भी बता दो क्या क्या एग्जाम में लिखने हैं। जितने नोट्स में एग्जाम्पल्स हैं that are all relevant for your exams, you must quote while writing your answers. सबसे पहला, Steffi agrees to, uh, with Nancy to sell the car for 2 lakh. Here Steffi is under obligation to give car to Nancy on payment of 2 lakhs, and also Nancy is under obligation to give Steffi To pay rupees 2 lakh to Stephen, Steffi has a right to receive 2 lakh. Steffi ने एग्री करा है कार बेचने के लिए, तो स्टेफी को कार देना है, वो उसका ऑब्लिगेशन है। नैन्सी को 2 लाख देने, वो उसका ऑब्लिगेशन है। लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट डील करता है सिर्फ उन एग्रीमेंट से जो कि ऑफर एक्सेप्टेंस से बनकर बाहर आए हैं, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्चुअल नेचर के होते हैं। यानी मैंने आपको ऑफर दिया, आपने ऑफर एक्सेप्ट किया, आपने ऑफर एक्सेप्ट करा, वो प्रॉमिस बन गया, प्रॉमिस में कंसिडरेशन है तो वो एग्रीमेंट बन गया, एग्रीमेंट में लीगल इन्फोर्सिबिलिटी है तो वो कॉन्ट्रैक्ट बन गया। सिर्फ ये Indian Contract Act उन कॉन्ट्रैक्ट्स और उन एग्रीमेंट्स को डील करता है जो ऑफर एक्सेप्टेंस से बनकर बाहर आते हैं। वो एग्रीमेंट जो बिना ऑफर एक्सेप्टेंस के हुए हैं उस पर Indian Contract Act नहीं लगता है। अरे सर कैसे, एक जरा एग्जाम्पल तो दे दो। तो आओ सुनो, an obligation to maintain wife and children under the order of court of law. किसी कोर्ट ने एक हस्बैंड को ऑर्डर दे दिया है कि आपको क्या करना पड़ेगा, वाइफ और चिल्ड्रन को मेंटेन करना पड़ेगा। ये आउट ऑफ द स्कोप है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के, क्योंकि इसके लिए कोई ऑफर दिया था कि हस्बैंड ने वाइफ को कि आप मुझसे पचास हजार रुपये पर मंथ ले लो, मैं आपको और बच्चों को मेंटेन करूँगा। नहीं सर, ये तो कोर्ट ने ऑर्डर दिया था, ये कॉन्ट्रैक्ट तो है पर इसके ऊपर Indian Contract Act के प्रोविजंस नहीं लगेंगे। ये कॉन्ट्रैक्ट डेफिनेटली है पर इस पर Indian Contract Act के प्रोविजंस नहीं लगेंगे, क्योंकि ये contract offer acceptance agreement consideration वाले रूट से नहीं, कोर्ट ने बोला है कि एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हो गया है जिसमें हस्बैंड को वाइफ और बच्चों को मेंटेन करना है, तो उस पर Indian Contract Act के प्रोविजंस नहीं लगेंगे। तो ये लो sir final conclusion chain, offer से बनेगा एक्सेप्टेंस, बिल्कुल सर, एक्सेप्टेंस से बनेगा आपका एग्रीमेंट, बिल्कुल सर, ऑफर से एक्सेप्टेंस, एग्रीमेंट, लीगल इन्फोर्सिबिलिटी, और लीगल इन्फोर्सिबिलिटी के बाद बनेगा कॉन्ट्रैक्ट। एकदम सॉर्टेड कॉन्सेप्ट हो गया सर, कोई लोड की बात नहीं। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। इसेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए क्या-क्या इसेंशियल्स हैं, क्या-क्या चीजें जरूरी है, तब जाके एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनता है। क्या-क्या इसेंशियल चीजें हैं एक कॉन्ट्रैक्ट को करने के लिए। अब ये सेक्शन नंबर 10 में दिया गया है, तो कुछ चीजें तो ऐसी है जो सेक्शन नंबर 10 में दी है, कुछ चीजें ऐसी है जो सेक्शन नंबर 10 में नहीं दे रखी है। जो चीजें सेक्शन नंबर 10 में दे रखी है that are first, second, third, fourth, fifth and six points, बोले तो सर 6 पॉइंट। कुछ चीजें जो सेक्शन नंबर 10 में नहीं दे रखी है first, second, third, fourth, fifth point, बोले तो 5 पॉइंट। यानी सर आप एक सिंपल सी बात बोल रहे हो, 6 प्लस 5 11 पॉइंट पूरे समझना है। अरे बिल्कुल सही पकड़े हो, Essentials of a valid contract, एक कॉन्ट्रैक्ट को करने में क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी है, ऐसे 11 पॉइंट पढ़ना है। कुछ सेक्शन 10 में है, कुछ सेक्शन 10 में नहीं है, कोई लोड नहीं सर, मैंने तो आपको मिक्स करके एक बहुत अच्छा पैटर्न क्रिएट कर दिया है जिससे हम इन एसेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट को याद कर लेंगे। ये चार्ट मैंने आपके लिए बना दिया है, इसके फ्लो में हम लोग पूरे के पूरे 11 पॉइंट्स को अभी की अभी यहीं की यहीं इसी वक्त याद कर लेंगे। बस साथ में एक छोटी सी चीज कर दो आप मेरे लिए, बोलिए ना सर, आप लिख दो five plus three plus three. बोले तो सर ये क्या लिखवा दिया, पहले 5 पॉइंट का एक सेट, फिर 3 पॉइंट का एक सेट, फिर 3 पॉइंट का एक सेट, इस तरीके से करेंगे, पूरे 11 पॉइंट एक बारी में याद हो जाएंगे। आओ सर एक जरा छोटी सी कहानी से इस चीज को याद करते हैं। श्याम और स्टेफी दो वो बच्चे जो CA Foundation की क्लास में मिले, दोनों साथ बैठते थे, दोनों साथ समय बिताते, दोनों साथ क्लासेस अटेंड करते थे, दोनों होमवर्क साथ में देते थे, टेस्ट साथ में करते थे। वो लोग, अ, हर जगह साथ में घूमने जाते थे, every every place for going for lunch, going for some brunch, going for a break, everything they were together. तो शाम के मन में एक आया ख्वाब कि यार स्टेफी से सुंदर सुशील संस्कारी समझदार लड़की मुझे नहीं मिल सकती है। She is one of the most sensible girls I have ever met. अरे सर ये स्टेफी क्या है? Steffi is our example queen. हम लोग मोस्टली कॉन्सेप्ट स्टेफी के थ्रू जुड़ाएंगे। स्टेफी बड़ी शुभ साबित हुई है रिजल्ट के टर्म्स में देखोगे आप अगर, तो जिन जिन एग्जाम्पल्स को हमने स्टेफी लिया है वो सब कॉन्सेप्ट एग्जाम में आए और वही सारे कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से याद रहे, तो स्टेफी बड़ी शुभ साबित हुई है। चलिए तो सर सबसे पहले किसी कॉन्ट्रैक्ट को बनाने में दो पार्टी होनी चाहिए। पहली पार्टी वो जो ऑफर दे, दूसरी पार्टी वो जो ऑफर एक्सेप्ट करे। तो अपने केस में कौन हो गई वो दो पार्टी? श्याम और स्टेफी। सबसे पहले एक कॉन्ट्रैक्ट में दो पार्टी होना चाहिए। यहां पर एक कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, एक शादी का कॉन्ट्रैक्ट करा रहे हैं हम, किसके बीच में? श्याम के बीच में और स्टेफी के बीच में। तो सबसे पहले दो पार्टी होना चाहिए। उन दो पार्टी में से किसी भी एक पार्टी ने किसी को ऑफर दिया हो, दूसरे ने ऑफर का एक्सेप्टेंस दिया हो। अरे बिल्कुल सर, श्याम ऑफर देगा और स्टेफी ऑफर को एक्सेप्ट करेगी। ये जो ऑफर का एक्सेप्टेंस होना चाहिए उसमें कंसेंट लगेगी। जैसे मैंने आपसे पूछा आपकी गाड़ी मुझे बेच रहे हो, तो आपने कंसेंट दी हाँ या फिर ना, सर बेचना है या नहीं बेचना है। ये जो कंसेंट मैं आपसे ले रहा हूँ ये फ्री होना चाहिए। मतलब श्याम ने स्टेफी को प्रपोज करा तो स्टेफी जो कंसेंट दे रही है वो कंसेंट फ्री होना चाहिए। स्टेफी के दिमाग में कोई लोड नहीं है, फ्री माइंडेडली कंसेंट देना चाहिए। दो टाइप की कंसेंट होती है, एक आप जब प्रेशर में आके फोर्स में आके देते हो, कोई डरा के धमका के भी आपसे कंसेंट ले सकता है। एक फ्रीली आप आपके माइंड से सोल डिसीजन सोच समझ के दे रहे हो, उसको फ्री कंसेंट बोलते हैं।
तो सबसे पहला दो पार्टी, दूसरा ऑफर एंड एक्सेप्टेंस होना चाहिए, तीसरा इन दोनों के बीच में जो कंसेंट है वो फ्री होना चाहिए, चौथा इनका जो इंटेंशन होना चाहिए वो एक लीगल रिलेशनशिप बनाना होना चाहिए। आप सोशल या डोमेस्टिक एग्रीमेंट्स कर रहे हो, जैसे आपने कॉन्ट्री करी और एक क्रिकेट मैच ऑर्गेनाइज कराया, आपका इंटेंशन कोई लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करना था क्या? ऑफकोर्स नहीं सर, हमने तो क्रिकेट मैच खेलने के लिए ऑर्गेनाइज कराया था। तो जब आपका इंटेंशन लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करना नहीं है तो फिर वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। तो चौथा रीजन है आपका इंटेंशन लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करना होना चाहिए, या श्याम और स्टेफी का इंटेंशन होना चाहिए कि हम एक लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करेंगे। और पांचवा है कैपेसिटी ऑफ पार्टी, जो भी पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट है उनकी कैपेसिटी होना चाहिए। ये जो कैपेसिटी की बात कर रहे हैं सर, ये 30 M L, 60 M L, 90 M L की नहीं बात कर रहे हैं। कैपेसिटी मतलब आप कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए एलिजिबल हो या आप एलिजिबल नहीं हो, उसको हम कैपेसिटी ऑफ द पार्टी बोलते हैं। तो सर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांच पॉइंट का पहला सेट खत्म होता है। यहां पर हम पहले पांच पॉइंट्स रिवाइज करते हैं। सबसे पहले श्याम और स्टेफी होना चाहिए, यानी दो पार्टी, एक पार्टी ऑफर दे दूसरी पार्टी एक्सेप्ट करे, यानी ऑफर और एक्सेप्टेंस होना चाहिए। तीसरा सर फ्री कंसेंट होना चाहिए, जो कंसेंट दी गई हो वो फ्री हो। चौथा intention to create legal relationship, आपका इंटेंशन लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करना होना चाहिए। और पांचवा है कैपेसिटी ऑफ द पार्टी, आपकी जो कैपेसिटी हो, आपकी जो कैपेसिटी हो वो कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए हो, यानी आप कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट हो। तो सर अगर ये पांच चीजें होगी तो आप एक कॉन्ट्रैक्ट बना पाओगे। ऐसे तो ग्यारह याद करनी है, पहले पांच का एक सेट आप सबको याद हो गया। आई होप सबको पहला पांच का एक सेट याद हो गया। हम एसेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट पढ़ रहे हैं जिसमें ग्यारह पॉइंट है। पहला पॉइंट पॉइंट है टू पार्टीज, दूसरा पॉइंट है ऑफर एक्सेप्टेंस, तीसरा पॉइंट है फ्री कंसेंट, चौथा पॉइंट है intention to create legal relationship, पांचवा पॉइंट है कैपेसिटी ऑफ द पार्टी। दो पार्टी श्याम और स्टेफी, श्याम ने ऑफर दिया, स्टेफी ने एक्सेप्ट करा, स्टेफी की कंसेंट फ्री होना चाहिए, श्याम और स्टेफी का इंटेंशन लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करना होना चाहिए और दोनों की कैपेसिटी होना चाहिए कॉन्ट्रैक्ट कर ले। अभी के लिए शॉर्ट में समझ, दोनों अठारह साल से बड़े हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, यानी उनकी कैपेसिटी है कॉन्ट्रैक्ट करने की। पहले पांच पॉइंट का एक सेट खत्म। क्या बोलते हो, क्या आपका भी मेरे साथ खत्म हो गया? जल्दी जल्दी रिप्लाई कर दो। Yes sir, yes sir, yes sir, बिल्कुल याद हो गया। वेरी एक्साइटेड सर, आगे बढ़ते हैं। तीन तीन पॉइंट के दो सेट और खत्म करने हैं हमको। नेक्स्ट है हमारा सिक्स्थ, सेवेंथ, एक सेकेंड, हो मैं नंबरिंग मिस्टेक कर दी। Certainty of the meaning sixth होगा, पॉसिबिलिटी सेवेंथ होगा, not declared to be void eighth होगा। पांचवा पॉइंट कैपेसिटी ऑफ पार्टी पे खत्म हुआ था। आगे ये लोगों ने जो एक एग्रीमेंट बनाया वो मीनिंगफुल होना चाहिए। जैसे मैंने आपसे एग्रीमेंट बनाया, I want to purchase your car for 20 lakhs, now which car, which model, which fuel type, मैंने आपको बताया क्या? नहीं सर, आपने तो कुछ भी नहीं बताया। तो हमारा मीनिंग क्या सर्टनफुल है क्या? नहीं सर, हमारा जो एग्रीमेंट है वो सर्टनफुल नहीं है, उसका मीनिंग प्रॉपरली नहीं निकल सकता है, तो आपको पूरी डिटेल्स लिखनी चाहिए। इसलिए सिक्स पॉइंट है सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, आपका जो ट्रांजैक्शन है वो मीनिंगफुल होना चाहिए। सेवेंथ है पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट करो जो पॉसिबल टू बी परफॉर्म हो। अपने स्टेफी क्या है ना साहब, ex army man, ex colonel साहब की बिटिया है, रिटायर्ड, ठीक है। और श्याम एकदम सिंपल देसी सोबर आदमी है, स्टेफी एकदम स्वैग वाली लड़की है। क्या आपको लगता है इनकी शादी होगी? चलिए सर, इनकी शादी होगी या नहीं होगी वो तो लॉ के अंत में आखिरी दिन बताऊंगा इनकी शादी होती है या नहीं। एंड में एग्जाम्पल एग्जाम्पल में खेलते हैं सर अभी तो। बट सर आप जो भी एग्रीमेंट करो वो पॉसिबल ऑफ परफॉर्मेंस होना चाहिए। मैंने आपको बोला आप एक काम करो, आप all India first second third rank में से एक चीज ले आओ, मैं आपके लिए चांद तारे तोड़ के ले आऊंगा। सर पॉसिबल ही नहीं है, रैंक लाना पॉसिबल है पर सर पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस नहीं है सर, मेरे पार्ट पर मैं चांद तारे तोड़ के नहीं ला सकता हूँ। तो सर सेवन पॉइंट है सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, आपका एग्रीमेंट मीनिंगफुल होना चाहिए। एट्थ है कि, अ, पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, आप ऐसा एग्रीमेंट करो जो परफॉर्मेंस देना पॉसिबल हो, ठीक है। सिक्स्थ हो गया, सेवेंथ हो गया। एट्थ पॉइंट है not declared to be void. कुछ एग्रीमेंट्स हैं जो वॉइड होते हैं, जो करना अलाउड नहीं होते हैं, वो एग्रीमेंट आप नहीं कर सकते हो। श्याम और स्टेफी का एग्रीमेंट भी चेक कर लो, कहीं ऐसा एग्रीमेंट तो नहीं है जिसको हमने वॉइड डिक्लेयर कर दिया हो। तो सर एट पॉइंट है not declare to be void. तो पहले पांच का एक सेट खत्म करा था, हम एक तीन का एक सेट पढ़ रहे थे, सिक्स सेवेंथ और एट। सिक्स्थ है सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, सेवेंथ है पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस और एट्थ है not declare to be void, contract void declare नहीं होना चाहिए। फाइव प्लस थ्री एट कंप्लीट हो गए। पहले पांच और फिर तीन रिवाइज कर लेते हैं, इसको हम क्यूमुलेटिव रिवीजन बोलते हैं। सबसे पहला टू पार्टी, दूसरा है ऑफर एंड एक्सेप्टेंस, तीसरा है फ्री कंसेंट, चौथा था intention to clear legal relationship और पांचवा था कैपेसिटी ऑफ पार्टी। फिर तीन का एक सेट जो का जो कि था सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, कि जो एग्रीमेंट हो वो मीनिंगफुल हो, पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस और not expressly declare to be void, वो वॉइड डिक्लेयर ना हो। सिक्स सेवेंथ एट्थ खत्म होते हैं। अब बचते हैं सिर्फ और सिर्फ तीन पॉइंट्स। पहला है लीगल फॉर्मेलिटीज, ये तीनों लीगल लॉफुल से रिलेटेड ही होंगे। ये होंगे हमारे नाइन, टेंथ और इलेवेंथ।
नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ। नाइन्थ है लीगल फॉर्मेलिटीज, जो कॉन्ट्रैक्ट को बनाने में लीगल फॉर्मेलिटीज होती है वो कॉन्ट्रैक्ट को बनाने में लीगल फॉर्मेलिटीज करना चाहिए। श्याम और स्टेफी को एक मैरिज सर्टिफिकेट बनाना चाहिए, उनकी लीगल फॉर्मेलिटी होगी। इनका ऑब्जेक्ट लॉफुल होना चाहिए। जब मैं आपसे गाड़ी खरीद रहा था क्या ऑब्जेक्ट लॉफुल था? यस सर। पर जब छोटू ने गोवा के बीच पे से ड्रग्स खरीदे क्या उसका ऑब्जेक्ट लॉफुल था? नहीं सर। तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा फिर। तो आपका ऑब्जेक्ट लॉफुल होना चाहिए और आपका कंसिडरेशन लॉफुल होना चाहिए। छोटू ने जो पचास हजार रुपये पे करे वो तो लॉफुल था, पर सामने वाला जो कंसिडरेशन में ड्रग्स दे रहा था क्या वो लॉफुल थे? बिल्कुल नहीं। पर कार वाले एग्जाम्पल में मैं आपको पचास लाख बीस लाख रुपए दे रहा था वो भी लॉफुल था, और आप मुझे गाड़ी दे रहे थे तो मेरा कंसिडरेशन भी लॉफुल था और आपका कंसिडरेशन भी लॉफुल था। तो नाइन, टेंथ और इलेवेंथ जो लीगल और लॉफुल से रिलेटेड है, legal formalities, lawful object, lawful consideration. तो पहले से लेके ग्यारह पॉइंट खत्म होते हैं। पहले आखिरी के दो तीन तीन रिकॉल कर लेते हैं, फिर पूरा रिकॉल कर लेंगे। सिक्स सेवेंथ एट था, सिक्स था सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, जो एग्रीमेंट बना रहे हो मीनिंगफुल हो, पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, और एट था not expressly declared to be void. Six seventh eight done. Nine tenth eleven lawful legal से रिलेटेड था, तो सबसे पहले था legal formalities, lawful consideration, lawful object या legal formalities, lawful object, lawful consideration, तीन तीन खत्म। अब पहले के पांच और तीन और तीन एक बार रिकॉल करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं सर। सबसे पहला दो पार्टी होना चाहिए सर। फिर क्या कर रहा था, इमेजिन करो दो पार्टी, श्याम और स्टेफी। श्याम ने ऑफर दिया, उसने एक्सेप्टेंस दिया। एक्सेप्टेंस क्या होना चाहिए? कंसेंट मिल रही जो फ्री मिलनी चाहिए, intention to create legal relationship होना चाहिए, और उनकी कैपेसिटी होना चाहिए भाई अठारह साल से ऊपर हो तभी कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। चलिए सर, फिर तीन का एक set, capacity of party, certainty of meaning और पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस। फिर तीन sorry certainty of meaning, possibility of performance और not expressly declared to be void. अब लास्ट तीन बचे जो लीगल लॉफुल से रिलेटेड थे, legal formalities, lawful object, lawful consideration. यहां पर हमने पूरे ग्यारह पॉइंट्स याद कर लिए जो कि था essentials of a valid contract. एक कॉन्ट्रैक्ट को बनाने में क्या-क्या एसेंशियल, क्या-क्या जरूरी चीजें होना चाहिए। हम पढ़ रहे हैं सेक्शन नंबर टेन में दी हुई चीजें और सेक्शन नंबर टेन में दी हुई नहीं चीजें। मैंने तो मर्ज करके एक बहुत ही अच्छा फॉर्मेट रेडी कर दिया जिससे हमको ग्यारह पॉइंट्स पूरे के पूरे पूरे ऑलमोस्ट लर्न हो गए। बट सेक्शन टेन एक बात बोलता है, all agreements are contract if they are made by free consent. Her agreement contract होगा अगर वो फ्री कंसेंट से होगा। ऑलरेडी सर पढ़ के आए हैं। वो पार्टीज कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होगी, बिल्कुल सर पढ़ा है। उनका कंसिडरेशन लॉफुल होगा, बिल्कुल पढ़ा है सर। ऑब्जेक्ट लॉफुल होगा, पढ़ा है सर। और not expressly declare to be void होगा। मतलब सर आगे के जो ग्यारह पॉइंट्स है क्या उनमें से ही डेफिनेशन बनेगी? यस, इसलिए अभी मैंने आपको डेफिनेशन नहीं बताई।
Being it the first class, I will not go in detail for these 10 points now, 11 points now. ये 11 पॉइंट्स मैंने आपको क्यूमुलेटिवली रिवाइज करा करा के करा करा के समझा समझा के स्टोरियाँ बना बना के याद करवा दिए हैं, पर इनके अंदर का कंटेंट हम लोग नेक्स्ट क्लास से चालू करेंगे। आज इनके अंदर का कंटेंट नहीं करेंगे। बट सर हमारी कुछ परंपराएँ हैं, प्रतिष्ठान है, अनुशासन है, वो है सर क्यूमुलेटिव रिविजन क्लास के एंड पर सर बहुत ही ज़रूरी है। Indian Contract Act Unit 1 में सर क्या क्या पढ़ाया, आओ देखो 2 मिनट में निपटा लेते हैं। सबसे पहला, what is a contract? An agreement enforceable by law is a contract. Then what is a agreement? Every promise और सेट ऑफ प्रॉमिस। बोलो मेरे साथ, एवरी प्रॉमिस और set of promise. Very good. Forming consideration for each other is a agreement. And then what is promise? When a person to whom the proposal is made signifies his assent thereto. जब किसी इंसान को प्रपोजल दिया है और उसने अपना सिग्निफाई कर दी, अपनी उसने अपनी एसेंट दे दी है, the proposal is said to be accepted. When the proposal is accepted, it becomes promise. फिर हमने कंक्लूड करा था कि सर अगर एक बार ऑफर एक्सेप्ट होगा तो प्रॉमिस होगा, प्रॉमिस में कंसिडरेशन होगा तो एग्रीमेंट होगा, और एग्रीमेंट के साथ अगर लीगल इन्फोर्सिबिलिटी भी होगी तो जाके कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। तो अब हम इन जनरल सेंस जो कॉन्ट्रैक्ट समझते थे और जो लॉ कॉन्ट्रैक्ट को बताता है उसमें काफी डिफरेंस है, और वो हमने कैटेगराइज करके फिनिश अप कर दिया। फिर हमने पढ़ा था फाइनल कंक्लूजन चेंज, फिर हमने पढ़ा था इन्फोर्सिबिलिटी। इन्फोर्सिबिलिटी का मतलब होता है it must give rise to legal obligation, जिसका एक और नाम होता है which means duly enforceability by law. उसके बाद सर हम पढ़ना चालू हुए थे कुछ एग्जाम्पल्स, और फिर हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज देखी थी जो मैंने आपको don't forget करके दे रखी है। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सिर्फ उन कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर लगेगा जो ऑफर एक्सेप्टेंस से आए हैं। यहां पर इस वाले एग्जाम्पल में जब कोर्ट ने बोला था हस्बैंड को अपनी वाइफ और बच्चों को मेंटेन करो, वो कॉन्ट्रैक्ट तो है पर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के प्रोविजंस नहीं लगे क्योंकि वो ऑफर एक्सेप्टेंस से नहीं बना है। और फिर final conclusion change sir, offer से एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस से एग्रीमेंट, एग्रीमेंट से लीगल इन्फोर्सिबिलिटी, लीगल इन्फोर्सिबिलिटी से कॉन्ट्रैक्ट। फिर हमने पढ़ना स्टार्ट किया था sir essentials of a valid contract, total 11 point, 5 plus 3 plus 3 का सेट बनाया था। पहले 5 का सेट था two party, offer acceptance, free consent, intention to clear legal relationship और कैपेसिटी ऑफ पार्टी। नेक्स्ट 3 का सेट था certainty of meaning, possibility of performance और not declared to be void, और 9, 10, 11 लीगल फॉर्मेलिटीज, लॉफुल ऑब्जेक्ट और लॉफुल कंसिडरेशन। इसके साथ हमारे पूरे 11 पॉइंट्स खत्म होते हैं essentials of a valid contract के। हम इनकी डिटेल कल से यानी नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे। Being it the first class, I am keeping it a bit shorter. कल से जो हमारा नॉर्मल ड्यूरेशन है क्लासेस का वो रहेगा। So okay guys, I hope आपको सब कुछ क्लास में याद हो गया हो। I literally literally believe the best teacher is one जो आपको क्लास में ही समझा के याद करा दे। अगर मेरा सिर्फ समझाने का काम हो और आपको याद करना पड़े तो आपके एफर्ट्स बढ़ते हैं, और मैं उस चीज़ पर बिल्कुल बिलीव नहीं करता हूँ। I always try to make things learn right in the class itself. चलो guys, see you tomorrow. That's all for today. Thank you so much.